शहर से करीब 5 किलो मिटर दूर उमर खली रोड पर वाटर वर्क्स के समीब रविवार शाम उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक पिता अपने ही तीन बच्चों के साथ नदी में कुद गया हाला कि कुछ ही दूरी पर मचली पकड़ रहे मचवारे और कुछ योकों की सतरकता से युवक और आंट वर्षी लड़की को बचा लिया गया जबकि एक चार और साथ वर्षी बच्चे की डुबने से मौत हो गई बद हवास पिता को अस्पताल में भरती कराया गया है पुलिस मामले की जाच में जूटी है हाथ से के सुचना पर बड़ी संख्या में समाज की लोग अस्पताल पहुच गए है जिस पर पुलिस को इस्तित सभालनी पड़ी समाजनों को समझाईज दे कर अस्पताल से रवा और चारवरशिया अरहान के साथ शाम करीब चार बज़े घर से निकला था पाच बज़े के करीब परिजनों को मोबाइल पर सुच्छा मिली कि वह संतोषी माता के समीप कुंदा नदी में बच्चों के साथ गए हैं हाथशे में बिलाल और सुहना को मौके पर मौजूद ल दो बच्छों को लेकर आए जो मुरत तवस्था में लेकर आये हैं दोनों लगबग 3-4 साल के करीब होंगे दोनों ही लगबग दूबने से मृत्ति लग रही है कुछ माता मंदिर इदर चोक पर कहां पर डूबे हैं यह बताया गया है लगबक चार बजे के करीब इनके पिता जी दौरा बताया गया है कि चार बजे हम वह आ गया है कि अधिन के अधिन के साथ वाले बता रहे थे कि वो भी डूबे हैं लेकिन देखके तो लग नहीं रहा कि डूबे हैं कपड़े वगरा सब सुखे हुए थे वो तब बाद में ही पता चल पाएगा कि क्या है भर्ती कर लिया गाया उनको हाँ वो तो पोस्ट माटनम के बाद ही खुलासा हो पाएगा कि क्या ही है हाँ दो बच्चों के मिलूपने की सूचना मिली थी पुलिस तत्काल पहुच गई थी तो वहाँ पे दो बच्चे जो है मुर्थ होगा है एक बच्चे को बचा लिया गया है संजे नगर निवासी बिलाल और फुसहजाद इन यह अपने बच्चों को साथ में लेकर गए थे महाँ पर और अग्यात कारणों से बच्चों के डूबने से मुट्टी हो गई है अभी मर्ग जांच में है और बच्चों का पीम किया जा रहा है और जो भी अप्डेट होग सब खुला सा हो जाएगा मैं इस ब्योपी रोईत लखा रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना मुलें